Namskar doston, स्वागत है आपके अपने चैनल Defence knowledge में। दोस्तों, आपके कमान में ऐसी तीर होनी चाहिए जिससे पूरे युद्ध का माहौल बदला जा सके। मतलब दोस्तों, कुछ आपके पास ऐसा हो जिससे दुश्मन देश बिल्कुल चौंक जाए। और भारत दुनिया को सरप्राइज करने में तो टॉप नंबर वन की लिस्ट पे आता है। दोस्तों, आप लोगों को भारत के मैंने बहुत सारे सीक्रेट प्रोजेक्ट के बारे में बताया होगा, जैसे सूर्या, Agni 6, काली, दुर्गा जैसे weapon के बारे में मैंने आप लोगों को बताया होगा। लेकिन दोस्तों, आज मैं भारत की एक ऐसी Secret Missile के बारे में बताने वाला हूं जो बिल्कुल दुनिया में खलबली मचा सकती है और ठीक ये दुनिया में खलबली मचा भी रही है। और दोस्तों, मैं आप लोगों को वही जानकारी देने जा रहा हूं जो इस टाइम सोशल मीडिया पे अवेलेबल है और हमारी सुरक्षा को लेके इससे कोई भी हानि नहीं है। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, जाइए फटाफट चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पे प्रेस कर लेना ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि आज के कुछ साल पहले हम लोगों ने एंटी सैटेलाइट मिसाइल का परीक्षण किया और उस समय पे हमारा भारत दुनिया का चौथा देश बन गया था जो कि किसी भी सैटेलाइट को मार के गिरा सकता था। लेकिन दोस्तों, उससे पहले तीन देशों के पास एंटी सैटेलाइट मिसाइल थी, जिसमें से हमारा दुश्मन देश चाइना है। अब दोस्तों, चाइना के पास पहले से ही एंटी सैटेलाइट मिसाइल थी। कल का मान लीजिए भारत और चाइना का युद्ध होता है और चाइना हमारी सैटेलाइट को मार के गिरा देता है। दोस्तों, हालांकि अंतर्राष्ट्रीय नियमों में बिल्कुल ऐसा नहीं है कि अंतरिक्ष में किसी भी देश का युद्ध लड़ा जाए, लेकिन दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया कि हमारे कमान में ऐसी तीर होनी चाहिए जो दुश्मन को चौंका सके। कल का कुछ भी हो सकता है, चाइना जीत के लिए कोई भी कदम उठा सकता है। ऐसे में दोस्तों हमें दूर के सोचना चाहिए और मान लीजिए कि चाइना भारत की सैटेलाइट को मार के गिरा देता है तो भारत मात्र कुछ ही मिनटों में अपनी नई सैटेलाइट को लॉन्च कर देगा। और इस सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए भारत एक मिसाइल तैयार कर रहा है जिसका नाम है प्रोजेक्ट वेदा। आप लोगों को इस टाइम प्रोजेक्ट वेदा के बारे में बहुत सारी जानकारियां मिल रही होंगी, क्योंकि दोस्तों प्रोजेक्ट वेदा बहुत ही सीक्रेट हथियार है और इसे भारत का डीआरडीओ बना रहा है। दोस्तों, ये प्रोजेक्ट जो है हमारे जी सतीश रेड्डी जो डीआरडीओ के चीफ हैं वो एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे थे, तो उनके जस्ट पीछे एक प्रोटोटाइप देखने को मिला जिसमें साफ-साफ लिखा था प्रोजेक्ट वेदा। मतलब दोस्तों डीआरडीओ खुद इस मिसाइल के बारे में अब दुनिया को बताना चाहता है और डीआरडीओ ऐसी मिसाइल पे काम कर रहा है।
अब ये चीज़ तो दोस्तों क्लियर है कि भारत और चाइना आपस में बहुत ही बड़े दुश्मन बनते जा रहे हैं और कल का कोई बड़ी युद्ध की आहट भी दिखाई पड़ सकती है। ऐसे में भारत को पहले ही सतर्क रहना चाहिए और ऐसे प्रोजेक्ट को बिल्कुल तैयार करके रखना चाहिए, क्योंकि ये युद्ध के समय पे बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होते हैं। लेकिन दोस्तों मैंने यहाँ पे देखा है कि भारत के साइंटिस्ट बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं और मैं वीडियो बना के डालता भी हूँ, उसके बाद हमारे देश के ही लोग उल्टे सीधे कमेंट्स करते हैं वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाके। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप बिल्कुल जय हिंद लिखिए और हमारे देश के साइंटिस्टों का मनोबल बढ़ाइए। आप लोगों को क्या लगता है प्रोजेक्ट वेदा के बारे में, ये लिखना बिल्कुल भी मत भूलिए। वीडियो समाप्त करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, जाइए फटाफट चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पे प्रेस कर लेना ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों चलता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।